हेलो फ्रेंड्स, मैं Rakhi और Rakhi kimajedar rasoi में आपका स्वागत है।
आज मैं pudina patte ka powder bana rahi hun. इसे हम सालों भर उपयोग में ला सकते हैं, चाहे वह गर्मी हो या जाड़ा या बरसात। जहां हम इसे गर्मी में छाछ और आम का पन्ना आदि बनाने के उपयोग में लाते हैं, वहीं हम इसे जाड़े और बरसात में हर्बल चाय बनाने के लिए उपयोग में लाते हैं। और सबसे ज्यादा हम इसका उपयोग paani puri के पानी बनाने में इस्तेमाल करते हैं, जो हर किसी को पसंद आती है। तो इसका उपयोग आप जाड़ा, गर्मी हो या बरसात, किसी भी मौसम में कर सकते हैं और इसे हम बहुत ही आसानी से घर पर ही बना सकते हैं। तो चलिए हम बना लेते हैं pudina patte ka powder. तो इसके लिए हमें चाहिए ताजी ताजी और हरी हरी पुदीने की पत्तियाँ। तो सबसे पहले हम इसके पत्ते तोड़ेंगे। तो इसके जो यह मोटे वाले डंठल है इसे हमें नहीं लेने हैं, बस इसके पत्तों को ही लेने हैं। मैं आपको इसे फिर से एक बार आसानी से तोड़ने का तरीका बता देती हूँ। तो इसके जो यह कोमल वाले भाग होते हैं तो बहुत ही आसानी से टूट जाते हैं। इसके मोटे वाले भाग को तोड़ने में दिक्कत होती है, तो इस तरह से हम इसे खींच करके तोड़ लेंगे तो ये बहुत ही आसानी से निकल आएगी। फिर इसके कोमल वाले भाग को आप तोड़ लीजिए और रख लीजिए। इसे आप डंठल के साथ भी तोड़ सकती हैं, या आसानी से सूख भी जाते हैं। तो यह देखिए फ्रेंड्स, मैंने पुदीने के पत्ते को तोड़ करके इसे दो बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया है, जिससे इसमें जो भी धूल कण थे सो निकल गए। अब मैं एक सूखा कॉटन का कपड़ा लूंगी और उसे थोड़ा सा फैला लूंगी। इस पर हम पुदीने के पत्ते के एक्स्ट्रा पानी को सुखाएंगे। तो अब हम धुले हुए पुदीने के पत्ते को इस सूखे कपड़े पर रख लेते हैं और इसे हम ढक करके हल्के हाथों से इस पर हल्के हल्के इस तरह से दबाव देंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी सूख जाए। इससे जिस जगह पर हम पुदीने के पत्ते को सूखने के लिए रखेंगे वह जगह भीगेगा नहीं और पत्ते आसानी से सूख सकेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे पुदीने पत्ते से पानी देखिए एकदम सूख चुका है। हमने इसे अच्छी तरह से पोंछ लिया है। अब हम एक कपड़ा लेंगे या एक सूती का कपड़ा है, आप इसके जगह पेपर भी ले सकते हैं। अब हम पुदीने के पत्ते को इस पर फैला लेंगे। हम ध्यान रखेंगे कि पत्तियां एक पर एक ज्यादा ना चढ़ें और परतें जो है मोटी ना हो, क्योंकि वह जितनी पतली परत होगी वह उतनी ही आसानी से सूख पाएगी। तो मैं सारे पत्ते को फैला लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने पत्तों को अच्छी तरह से फैला लिया है और आप देख सकते हैं कि यह बहुत ज्यादा मोटे नहीं हुए हैं। अब इसे हम छाया में ही पंखे की हवा में छह से सात घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, छह से सात घंटे के बाद हमारे पुदीने के पत्ते अच्छी तरह से सूख चुके हैं। मैं आपको दिखला देती हूँ कि यह कितने अच्छे से सूखे हैं। इसे इस तरह से हाथों से मसलेंगे तो ये आसानी से पाउडर सा हो जाएंगे। इससे हमें पता चलेगा कि ये बहुत ही अच्छे से सूख चुके हैं। अब इन सबको हम समेट करके एक जगह इकट्ठा कर लेंगे और इसे एक बर्तन में रख लेंगे।
अब हम एक साथ ही इन सारे पत्तों को इस तरह से हाथों से मसल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे मसल कर इस तरह से powder सा बना लिया है और आप देख सकते हैं ये बहुत ही कम हो गए हैं। अब इसमें जो कुछ मोटे से डंठल आ गए हैं उसे हम छांट कर अलग कर देते हैं। इन सबको हम छान कर तैयार करेंगे। तो हम एक बाउल ले लेंगे और उसमें एक स्ट्रेनर रखेंगे और मसले हुए पुदीने के पत्ते को हम इसमें ऐड करेंगे और इसे हम छान लेंगे। तो यह देखिए हमारे कितने अच्छे महीन से पुदीने के पत्ते के powder तैयार हो चुके हैं। तो इसी तरह से हम सारे पुदीने के पत्ते को छान कर तैयार करेंगे। कुछ पत्ते मोटे मोटे से हो गए हैं तो इसे मैं हाथों से मसल मसल कर चाल लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे पुदीने के पत्ते को चाल लिए और यह बस मोटे वाले डंठल रह गए हैं तो इसे हम हटा देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे पुदीने के पत्ते के powder कितने अच्छे बनकर के तैयार हुए हैं। इसे हम एयर टाइट जार में भर करके पाँच से छह महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल ही खराब नहीं होती है। इससे आप paani puru, अचार, हर्बल चाय, छाछ या आम पन्ना बनाने के उपयोग में ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर से दबा लें, जिससे अगर मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नई recipe के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।